IMA करनाल 21-22 और मेरी समस्त टीम जिसमें doctor Kumar Vaibhav general secretary, doctor Sachin Purothi finance secretary, doctor Mahesh Mehra, doctor Lakshika Chauhan joint secretary और डॉक्टर रंजना शर्मा हमारी आईएमए के स्पोक्स पर्सन।
कमल भूषण जैन जो करनाल के सूर्य हॉस्पिटल से हैं, उनको जो है आईएमए का नया प्रेसिडेंट चुना गया है। लेकिन क्योंकि कोविड पीरियड चल रहा है, ऐसे में किसी बड़ा कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित नहीं किया, किया गया। लेकिन इतना जरूर था कि आप इस समय तस्वीरें देख सकते हैं कि नई टीम, उनकी प्रेसिडेंट जो है कमल भूषण जैन को चुना गया है, general secretary doctor Kumar Vibhav को चुना गया है और finance secretary doctor Sachin Paruthi रहेंगे और joint secretary doctor Mahesh Mehra रहेंगे और joint secretary doctor Lakshika Chauhan रहेंगे। और इस समय आईएमए की जो नई टीम है, जो करनाल की आईएमए डॉक्टर्स एसोसिएशन की जो नई टीम है, वो इस समय Karnal Breaking News पर है। हमारे साथ हमारी शुभकामनाएं हैं पूरी नई टीम को। इस समय doctor Lakshika Chauhan joint secretary हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम करनाल के लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, विशेष तौर पर महिलाओं को, बुजुर्गों को, कि वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
आज हम सब लोग यहाँ इसीलिए एकत्रित हुए हैं कि हमें, हम चाहते हैं लोगों को मोटिवेट करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आग, आगे आएँ और वैक्सीनेशन लें। करनाल में, करनाल की पॉपुलेशन I think लगवा रही है, बट जो रूरल एरियाज़ हैं they are avoiding, जो गांव के बुज़ुर्ग हैं वो सामने नहीं आ रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि वहाँ तक ये मैसेज पहुँचे कि गांव के लोग भी बाहर आएँ और वैक्सीनेट हों।
पिछले एक वर्ष से हमारे जिला प्रशासन, हमारे फ्रंट लाइन कोरोना वॉरियर्स जिसमें हमारे पुलिस, सफाई कर्मी, हमारे मीडिया के भाई, हॉस्पिटल्स का स्टाफ, पैरामेडिकल वर्कर्स ने बहुत अच्छा काम किया है। ये सब आप लोगों को जागरूक कर रहे हैं, आपकी सेहत का ध्यान रख रहे हैं। हम इस सराह इस कार्य की सराहना करते हैं और हम करनाल के ज़िला प्रशासन, डीसी, एसपी और सीएमओ महोदय को ये विश्वास दिलाते हैं कि आईएमए करनाल के सभी डॉक्टर्स इस कठिन समय में आपके साथ हैं और अपने शहर करनाल के स्वास्थ्य के प्रति कोई भी जिम्मेवारी अगर हमें दी जाती है तो हम उसका निर्वहन अच्छे से करेंगे। मैं मीडिया कर्मी हमारे जो आप सब लोग भाई हैं, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, अपनी सेहत को ताक पे रखते हुए भी आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, पब्लिक को जागरूक कर रहे हैं, इसके लिए हम आपके बहुत आभारी हैं।
इस समय आप ये तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह से करनाल में आईएमए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की करनाल की जो एसोसिएशन है, उनके नए प्रेसिडेंट जो है इस समय चुने गए हैं। और इस समय आप तस्वीरें देख सकते हैं कमल भूषण जैन, कमल भूषण जैन जो करनाल के सूर्य हॉस्पिटल से हैं, उनको जो है आईएमए का नया प्रेसिडेंट चुना गया है। लेकिन क्योंकि कोविड पीरियड चल रहा है, ऐसे में किसी बड़ा कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित नहीं किया, किया गया। लेकिन इतना जरूर था कि आप इस समय तस्वीरें देख सकते हैं कि नई टीम, उनकी प्रेसिडेंट जो है कमल भूषण जैन को चुना गया है, general secretary doctor Kumar Vibhav को चुना गया है और finance secretary doctor Sachin Paruthi रहेंगे और joint secretary doctor Mahesh Mehra रहेंगे और joint secretary doctor Lakshika Chauhan रहेंगे। और इस समय आईएमए की जो नई टीम है, जो करनाल की आईएमए डॉक्टर्स एसोसिएशन की जो नई टीम है, वो इस समय Karnal Breaking News पर है। हमारे साथ हमारी शुभकामनाएं हैं पूरी नई टीम को कि वह सोशल प्रोग्राम्स पहले भी बहुत अच्छे करते रहे हैं, सामाजिक हितों के लिए काफी अच्छा काम जो है आईएमए करता रहा है। और इस समय हम बातचीत करना चाहेंगे और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक मुख्य उद्देश्य कोरोना का पीरियड भी है, क्योंकि कोरोना केसेस को लेकर लगातार जो है लोगों में जागरूकता की कमी कहीं ना कहीं इस बार जरूर देखी जा रही है, लोग काफी कम जागरूक हैं। तो इसी बात को लेकर तमाम डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं।
आईएमए की जो एसोसिएशन है, जो नई चुनी एसोसिएशन है, वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानना चाहेंगे। सबसे पहले हमारे साथ प्रेसिडेंट है कमल भूषण जैन, जो नए आईएमए के प्रेसिडेंट चुने गए हैं। सर, सबसे पहले आपको शुभकामनाएं बहुत बहुत, और क्या कुछ कहना चाहेंगे आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में?
सबसे पहले तो मैं IMA करनाल के सभी मेंबर्स का आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने हमें इस जिम्मेदारी, इतनी प्रतिष्ठित संस्था की जिम्मेदारी सौंपी है। मैं अब करनाल की जनता को यह भी विश्वास दिलाता हूं कि IMA करनाल के समस्त डॉक्टर करनाल की सेवा के लिए हमेशा तत्पर हैं और आपसे भी यही अपेक्षा करते हैं कि हमें आप सबका सहयोग और सामाजिक उत्थान में भागीदारी मिलती रहेगी। हम पिछले एक वर्ष से कोरोना महामारी से जूझ रहे हैं और ये बीमारी हाल फिलहाल में समाप्त होती नज़र नहीं आ रही है, बल्कि इसके उलट इसने अपने पैर और ज़्यादा पसार लिए हैं। बहुत सारे म्यूटेंट वेरिएंट्स आ रहे हैं जिसकी वजह से इसकी इन्फेक्टिविटी और उससे होने वाली मौतों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। इसमें कहीं ना कहीं हम सब की लापरवाही है। हमने मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और पर्सनल हाइजीन को ताक पर रख दिया और पार्टीज़ में सोशल जो पॉलिटिकल पार्टीज़ की गैदरिंग्स हैं और हमारे जो कुंभ के मेले और बाकी चीज़ें हैं, हम उस चीज़ में लग गए। हमें इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि हम सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, सबसे ज़्यादा ज़रूरी मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग है, और अपनी स्वच्छता का पालन करें। वैक्सीन लगाई जा रही है, वैक्सीन बहुत ज़रूरी है। वैक्सीन हमारा एक सुरक्षा कवच बन सकता है। दो ही इस बीमारी से बचाव में ही समझदारी है और वही एकमात्र उपाय है। अगर हम वैक्सीन लगवाएंगे तो उससे हमें सुरक्षा मिलेगी, मगर मास्किंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सुरक्षा लेने के, वैक्सीन लगवाने के बाद में भी मास्किंग को नहीं छोड़ना है। सरकार आपकी बहुत तरीके से मदद कर रही है, टेस्टिंग भी बढ़ाई गई है और वैक्सीन भी फ्री लगाए जा रहे हैं। पात्र जो कैंडिडेट्स हैं 45 साल चौवालीस, अगर आपकी उम्र 1 जनवरी 2022 को 45 हो जाएगी तो आप अभी भी वैक्सीन लगवा सकते हैं। 44 के हैं तब भी वैक्सीन लगवा सकते हैं और ये निःशुल्क लगाई जा रही है। गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ पे बिल, बिल्कुल निःशुल्क है। प्राइवेट फैसिलिटीज़ पे आपको इसका two rupee two hundred and fifty rupees charge pay करना है। अगर आप वो भी नहीं दे सकते हैं कोई इशू नहीं है, प्राइवेट वाले आपको ये फैसिलिटी फ्री भी ऑफर कर देंगे। हमारे आईएमए के डॉक्टर से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर हमें सामाजिक उत्थान के लिए, समाज को बचाने के लिए हमें कुछ आगे आगे करना भी पड़ता है तो हम कभी उससे पीछे नहीं हटेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं कमल भूषण जैन जो आईएमए के प्रेसिडेंट हैं, उनसे एक सवाल ये भी पूछना चाहेंगे। सर, कोरोना की जो केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, परसों जो है करनाल के डिप्टी कमिश्नर निशांत कुमार यादव के साथ भी जो है आपकी मुलाकात हुई थी, सभी प्राइवेट डॉक्टर्स और आईएमए की मुलाकात हुई थी, तो उसमें क्या कुछ फैसला लिया गया है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो कोरोना के केसेस हैं, कितने बेड्स आपको सुरक्षित रखने हैं, क्या कुछ सिस्टम रखना है, उसको लेकर क्या जानकारी देना चाहेंगे?
अभी हमारे पास जो है कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में दो ढाई सौ बेड उन्होंने रिजर्व किए हुए हैं और हमारे जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, कई प्राइवेट हॉस्पिटल्स एम्पैनल्ड हैं, जिसमें पार्क, अमृतधारा, सिग्नस और R P I I T, Arpana, doctor Virk का हॉस्पिटल, ये कुछ हॉस्पिटल जो हमारे एम्पैनल्ड हैं, इसमें 100 बेड्स की कैपेसिटी कोरोना पेशेंट्स के लिए रखी गई है।
अगर और ज़रूरत पड़ती है तो प्रशासन ने हमें कहा है कि आप बाकी आप इंतज़ाम करके रखें, अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसके हिसाब से देख लिया जाएगा कि क्या करना है।
डॉक्टर साहब, आप आईएमए के प्रेसिडेंट हैं, आप इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे कि कहीं ना कहीं जो करनाल के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में से कुछ एक हॉस्पिटल्स ऐसे भी होते हैं जो कहीं ना कहीं कोरोना पीरियड का जो फ़ायदा उठाते हैं। और सबसे बड़ी बात कि ब्लैक मार्केटिंग की बातें सामने आ रही है कि जो इंजेक्शन हैं उसके रेट काफ़ी ज़्यादा दिए जा रहे हैं, दवाइयों के रेट एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं। और कई बार ये देखा जाता है कि डॉक्टर्स द्वारा ये कहा गया है, स्वास्थ्य विभाग द्वारा ये कहा गया है कि ज़रूरत होने पर ही एंटीजन या रैपिड टेस्ट करें और पेशेंट को एडमिट करें। इस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए कमल भाई, ऐसा है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट एक बहुत ही सिंपल और आसान टेस्ट है। इसके अंदर क्या है, रिपोर्ट आपको तुरंत पता चल जाती है। अगर रैपिड एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव है तो इसका मतलब वो कोरोना पॉजिटिव आएगा, उसका आरटीपीसीआर भी पॉजिटिव आएगा ही आएगा, क्योंकि वायरल लोड जब ज़्यादा होगा तभी रैपिड एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव आएगा। ये ज़रूर। और जब हम आरटीपीसीआर कराते हैं, एक तो सिर्फ वो गवर्नमेंट फैसिलिटी में अवेलेबल है, इमरजेंसी में कोई पेशेंट आता है या किसी का ऑपरेशन है, अगर हम उसका रैपिड एंटीजन टेस्ट करा लें, वो नेगेटिव है तो चांसेस हैं कि बहुत अधिक टाइम पे वो पॉजिटिव नहीं आएगा। मगर आरटीपीसीआर एक ऐसा टेस्ट है जो 100% नहीं है। फिर भी हमें कोशिश अगर ये है कि भाई पेशेंट के पास में टाइम है और वो जा सकता है, दो दिन रिपोर्ट की वेट कर सकते हैं हम उसके लिए, तो आरटीपीसीआर करा लेंगे। मगर ये कहना कि जी रैपिड एंटीजन टेस्ट एक बेकार टेस्ट है, नहीं, उसमें भी गवर्नमेंट ने इसकी कॉस्ट की कैपिंग की हुई है। कोई भी हॉस्पिटल उस जो रेट फिक्स्ड है उससे ज़्यादा चार्ज कर ही नहीं सकता है। तो इसमें आप मतलब मेरी आप सबसे यही गुजारिश है कि इस टेस्ट को निगेट ना करें। ये एक बहुत अच्छा टेस्ट है। अगर पॉजिटिव आ रहा है तो इसकी वैल्यू है, नेगेटिव आ रहा है तो भी वैल्यू है, मगर आरटीपीसीआर के साथ फिर इसको कोरिलेट करना पड़ेगा।
तो बिल्कुल इस समय आप देख सकते हैं कि आईएमए के बैनर के नीचे आज किस तरह से जो नए प्रेसिडेंट हैं वो ये चुने गए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कोरोना को लेकर जो है किस तरह से तमाम डॉक्टर्स जो है लोगों को जागरूक करने का काम कर रहे हैं। डॉक्टर रंजना शर्मा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर डॉक्टर हैं, उनसे जानना चाहेंगे मैम क्या कुछ कहना चाहेंगे, खासतौर पर करनाल में भी काफी केसेस बढ़ रहे हैं, चार सौ से ऊपर का आंकड़ा कल देखा गया, तो उस पर क्या कुछ अपील करेंगे?
नमस्कार, मैं स्पोक्स पर्सन आईएमए समस्त जनता से एक बहुत बड़ी अपील ये करना चाहेंगे कि देखिए 16 जनवरी को जब सबसे पहले ये हेल्थ वर्कर्स के लिए, फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए जब वैक्सीनेशन आरंभ किया गया था तो बहुत बढ़ चढ़ के जो है हेल्थ वर्कर्स ने इसको लगवाया था। और शायद मैं महिलाओं में देखा जाए तो मैं 16 जनवरी को पहली महिला थी जिसने करनाल में ये लगवाया था एज ए सीनियर डॉक्टर। और उसके बाद आगे आगे होता क्या चला गया कि जब ये जनता की तरफ बढ़ा वैक्सीनेशन तो जनता की तरफ से इतने सारे सवाल आने लग गए। और वो सवाल ऐसे ऐसे थे कि जैसे सब लोगों ने थीसिस कर रखी है कोरोना पे या वैक्सीनेशन पे। हमने आईसीएमआर की गाइडलाइंस को भी नकार दिया, हमने WHO की गाइडलाइंस को भी नकार दिया। अभी तक इतने केसेस मुझे पता हैं जिन्होंने हमने मोटिवेट कर करके थक गए और वो आगे नहीं आए, जबकि उन्होंने बाद में जब हमने आ, कहा गया कि भाई ये सिक्सटी साल से ऊपर वालों को उनको वैक्सीनेशन शुरू कर दी तो तब 45 वाले पूछने आते थे कि जी हमें भी लगा देंगे क्या, 60 वाले कोई नहीं आ रहे थे, बहुत बढ़ बढ़ के आगे बोलना पड़ा था उनको आइए। और जब 45 की शुरू कर दी तो वो लोग भी पीछे हटने शुरू कर गए। हमारे पास, मैं क्या सारे डॉक्टर्स ने इस बात को महसूस किया है कि एक ही बार नहीं, दिन में सौ सौ फ़ोन इस चीज़ इस चीज़ के लिए आते हैं कि जी देखो मेरे यहाँ फुंसी निकली है, मुझे बहुत भारी एलर्जी है, मुझे इससे कुछ हो तो नहीं जाएगा। कोई कहता है कि जी मेरे तो ब्लड में थक्के जम जाएंगे, मुझे तो स्टंट पड़े हैं, मुझे तो डायबिटीज़ है। तो भैया ये बताना है कि स्टंट, डायबिटीज़, थक्के और cancer, nephrotic syndrome, kidney failure, इन सब में आपको ज़्यादा ज़रूरत है, इसको जल्दी से वैक्सीन को लगवाएं, ना कि इसमें आप इफ्स एंड बट्स करने लगे। और एक और ख़ास बात यह है कि वैक्सीन पे, ये तो बीजेपी के ज़माने में आई है वैक्सीन, ये मोदी की वैक्सीन है, ये हम कैसे लगवाएंगे। तो एक बात का प्रश्न मैं समस्त जनता से पूछने चाहती हूँ कि कौन सी वैक्सीन ऐसी है दुनिया में जो किसी न किसी राजनेता के ज़माने में नहीं आई थी। नेहरू से शुरू करके अटल बिहारी वाजपेयी तक आप आ जाइए, कोई इंदिरा गांधी में आई होगी, कोई चौधरी चरण सिंह में आई होगी। तो फिर अपने बच्चों को हम वैक्सीन क्यों लगवा रहे हैं जी, जब अपने ऊपर बात आ रही है? और हम उस सच्चाई को हम लोग सब अवगत हैं। सतहत्तर हज़ार, सेवेंटी सेवन थाउजेंड पे आपका पहले एक्सपेरिमेंट हुआ, उसके बाद आईसीएमआर ने उस वैक्सीन को बाजार में उतारा। इससे ज़्यादा वैक्सीन की एक्सपेरिमेंट तो कभी किसी पे हुआ नहीं। तो प्लीज़ इस बात को छोड़ दीजिए, जिन्होंने वैक्सीन लगवाई है वो। और हाँ, एक बात और, ये पूछते हैं कि जी वैक्सीन लगवा ली, दो डोज लगवा ली, फिर भी कोरोना हो गया। तो ये कहीं नहीं मेंशन्ड है, कहीं नहीं लिखा है कि आपको कोरोना हो ही नहीं सकता वैक्सीन लगवाने के बाद। लेकिन वैक्सीन सिर्फ इस बात की गारंटी लेता है कि अगर आपको दोनों वैक्सीन लग चुकी हैं, टाइम पीरियड पूरा हो चुका है, तो कोरोना होने के बाद आपका खतरा जो है अस्पताल में भर्ती होने का मिनिमाइज हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। समस्त हिंदुस्तान की जो रिपोर्ट्स हैं उसमें भी देखा जा रहा है कि जिनका वैक्सीनेशन का कोर्स पूरा हो गया है उनको हो तो गया, लेकिन वो हॉस्पिटल तक अभी तक पहुंचे नहीं हैं। तो बचने का यही तरीका है।
तो जागरूकता की कहीं ना कहीं कमी है और ऐसे में तमाम लोगों को जागरूक करने की जरूरत है, जागरूकता फैलाने की जरूरत है, क्योंकि कोरोना को लेकर इस बार जो है लोग काफी कम जागरूक नजर आ रहे हैं। और इस समय एसएस हॉस्पिटल से डॉक्टर सचिन परुथी हमारे साथ मौजूद हैं, जो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। सर, क्या कुछ अपील करना चाहेंगे कोरोना के केसेस को लेकर और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या मुख्य उद्देश्य है?
आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य जो है वो है कि हम अपनी जनता को वैक्सीन के लिए जागरूक कर सकें। मैं भारत की जनता से ये अपील करना चाहता हूँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वैक्सीन को लगवाएं जाकर, जैसे कि सरकार ने निर्देश दिए हैं, ताकि हाँ इस महामारी से बचा जा सके। इस बारे में जो कुछ मिथ हैं वो मैं बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर जो कोमॉर्बिड वाले पेशेंट्स हैं, जिनको ब्लड प्रेशर, शुगर या हार्ट की प्रॉब्लम है या कैंसर की प्रॉब्लम है, उन मरीजों को तो ज़रूर जाकर लगवाना है। और जो कैंसर के मरीज हैं उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर किसी को इसके अंदर प्लेटलेट काउंट अपने ज़रूर चेक करा लें जाने से पहले। कुछ ऐसे ब्लड कैंसर्स होते हैं जिसके अंदर प्लेटलेट काउंट्स कम होते हैं, तो वहाँ पे अपने फिजिशियंस की राय लेने के बाद ही वो जाकर वैक्सीन लगवाएं। कुछ जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं और जो लैक्टेटिंग वुमेन हैं, जो बहनें बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनके बारे में अभी कोई भी सरकार की तरफ से या डब्ल्यू एच ओ की कोई गाइडलाइन नहीं है, तो वो लेडीज़, वो फीमेल्स जाकर अभी वैक्सीन नहीं लगवा सकती। 18 साल से ऊपर के लोग वैक्सीन लगवाएं। 18 साल से नीचे की अभी कोई भी रिसर्च, कोई भी गाइडलाइन नहीं है कि बच्चों में ये वैक्सीन लगवानी चाहिए, तो बच्चे, बच्चे अभी इससे एक्सक्लूड किए गए हैं। इसके अलावा 45 साल से ऊपर के लोग जिनको शुगर, बीपी या हार्ट की प्रॉब्लम है या पैरालिसिस है, कोई भी डिसऑर्डर है, कोमॉर्बिड है, वो डॉक्टर फिजिशियन से अपना रिकमेंडेशन लेकर वैक्सीन ज़रूर लगवाएं।
जो लोग डिजीज्ड हैं, यानी कि जो लोग बीमार हैं, किसी भी रोग से ग्रस्त हैं, उनको वैक्सीन लगवाने की जरूरत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी जो इम्यूनिटी है वो वीक है, उस चीज़ का जरूर जो है ध्यान रखा जाए। और इस समय आप देख सकते हैं कुछ और डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जानना चाहेंगे। डॉक्टर महेश मेहरा जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानना चाहेंगे। सर, क्या कुछ बताना चाहेंगे, आप भी ज्वाइंट सेक्रेटरी चुने गए हैं आईएमए में, क्या कुछ आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का उद्देश्य और क्या कहना चाहेंगे?
जी, वैक्सीनेशन के बारे में मैम डॉक्टर रंजना और डॉक्टर जैन ने बहुत ही अच्छे से, डॉक्टर सचिन ने बड़े अच्छे से बता दिया कि जागरूकता की ज़रूरत है। मुझे जो विशेष तौर से पॉइंट आपके सामने रखना है वो ये है कि जागरूकता फैलाने के लिए मीडिया का बहुत बहुत बड़ा रोल है। पिछले एक साल से हमें कमल जी का और उनके साथियों का बहुत अच्छी टीम के रिपोर्टिंग का वो मिल रहा है सहारा, और नई आईएमए टीम भी आपसे यही गुजारिश करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज़रा सी भी अगर उनको लगता है कि कोई सिम्टम लगता है, अस्पताल में आके उस सुविधा का लाभ लें और वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं। Thank you.
Vaccination जरूर करवाएं। और इस समय doctor Lakshika Chauhan joint secretary हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम करनाल के लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, विशेष तौर पर महिलाओं को, बुजुर्गों को, कि वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
आज हम सब लोग यहाँ इसीलिए एकत्रित हुए हैं कि हमें, हम चाहते हैं लोगों को मोटिवेट करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आगे आएँ और वैक्सीनेशन लें। करनाल में, करनाल की पॉपुलेशन आई थिंक लगवा रही है, बट जो रूरल एरियाज़ हैं they are avoiding, जो गांव के बुज़ुर्ग हैं वो सामने नहीं आ रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि वहाँ तक ये मैसेज पहुँचे कि गांव के लोग भी बाहर आएँ और वैक्सीनेट हों।
मैम, पिछले साल के मुकाबले ये देखा जा रहा है कि लोग नेगेटिव ज़्यादा हैं कोरोना को लेकर, लोग कह रहे हैं कि कोरोना कुछ भी नहीं है, मास्क नहीं डालते हैं, एक सैनिटाइजेशन नहीं करते हैं, तो इस चीज़ को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
धन्यवाद। एक्चुअली बीच में जो डाउन फेज़ आया है कोरोना का, उस दौरान लोगों को थोड़ा सा ये चीज़ फील होने लगी कि हाँ कोरोना नहीं है, ख़त्म हो गया है। साथ ही वैक्सीन भी आ गई है, तो उनको लग रहा है कि वैक्सीनेशन भी शुरू हो गई है, तो ये, बट they don't understand कि ये सेकंड स्ट्रेन जो अभी आया है this is very lethal, ये ज़्यादा लीथल दिख रहा है। हम देख रहे हैं कि नंबर ऑफ़ एडमिशन्स बहुत बढ़ गए हैं कोविड वार्ड्स में हर जगह, जो भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनमें। तो हम ये चाहते हैं कि लोग थोड़ा और आगे आएँ, स्पेशली रूरल एरियाज़ को मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ जो पीछे हैं अभी वैक्सीनेट नहीं कर रहे हैं।
तो बिल्कुल गांव के लोगों में भी जो है जागरूकता फैलाए जाने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। और इस समय joint general secretary doctor Kumar हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर कुमार, क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे? आज IMA के नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं, आप नई टीम चुनकर सामने आई है और कोरोना का पीरियड भी चल रहा है, ऐसे में क्या कुछ मैसेज लोगों को लिए?
आ, सभी सबसे पहले सब लोगों को आप सब लोगों को धन्यवाद कि आप लोगों ने हम लोगों को टाइम दिया। सेकंड चीज़, जो कोरोना का पीरियड चल रहा है इसके अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी अवेयरनेस की है कि हम लोग तरीके से जो गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशन जो बने हुए हैं वो बहुत ही सोचे समझी तरीके से बने हुए हैं। बड़ी बड़ी एजेंसीज़ हैं जिन लोगों ने सब चीज़ों को आ, पूरा प्रॉपरली डायग्नोज करके प्रॉपर एक इवेलुएट करके बनाया गया है, तो उसी हिसाब से वैक्सीनेशन अवश्य करवाएं। जो वैक्सीनेशन की डोजेज़ हैं वो पहली और दूसरी दोनों लगनी है, उनके बीच में जो स्टैंडर्डाइज गैप है उसको फॉलो करना है। किसी भी प्रकार से अगर मान लीजिए कि छोटे मोटे कोई कॉम्प्लिकेशन होता है वो हर वैक्सीन के साथ होते हैं, उसके लिए घबराना नहीं है। मेजर कॉम्प्लिकेशंस का दर बहुत कम है, लेकिन जो इसके फ़ायदे हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अगर मान लीजिए जो अभी आजकल रिपोर्टिंग आ रही है कि जो वैक्सीनेशन के बाद में कुछ लोगों को कोरोना हो रहा है, हो रहा है, लेकिन उसके बाद में जो उनकी इन्फेक्टिविटी का जो जो सिम्टम्स हैं वो बहुत माइल्ड हैं, उनका होम आइसोलेशन से ट्रीटमेंट हो सकता है। जिस चीज़ को हॉस्पिटल में एडमिशन की ज़रूरत पड़ा करती थी पहले, वो घर में ही रह के ठीक हो सकता है। तो बहुत बड़ी चीज़ है, आपका खुद भी फाइनेंशियली बड़ा फ़ायदा है। अगर आप कहीं एडमिट होते हैं हॉस्पिटल के अंदर, आपको ऊपर भी बर्डन आता है, उसका भी आपको फ़ायदा मिलना है, जबकि जो चीज़ फ्री में लग रही है। तो मेरी सभी लोगों से गुजारिश है, शहर के लोग, गाँव के लोग, देश के लोग, सबसे गुजारिश जो है वो ये है कि हम सब लोग प्रॉपरली जो बताए गए रूल्स हैं उनको फॉलो करें। वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है, उसको फॉलो करें। उसके साथ साथ जो सोशल डिस्टेंसिंग, हाथ समय पे धोना, मास्क लगाना, ये एक ऐसी चीज़ है, इसके बिना कुछ भी संभव नहीं है। अगर हम सोच रहे हैं वैक्सीन हमने लगा ली और उसके बाद हम मतलब कि अमर हो जाएंगे, हमारे को कोई बीमारी नहीं लगेगी, वो संभव नहीं है। आपको बाकी सारे भी नियम कानून फॉलो करने पड़ेंगे और ये हमें अपने लिए करना है, हम खुद के स्वास्थ्य के लिए कर रहे हैं। हमारे घर के अंदर बड़े बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, अब की बार बच्चे भी इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो इस सब चीज़ का ध्यान रखना है, अपने लिए कर रहे हैं, किसी और के लिए नहीं कर रहे हैं। एक परिवार के अंदर किसी की डेथ होती है, उसके परिवार के अंदर बहुत बर्डन आता है, फाइनेंशियल बर्डन्स आते हैं। उन सब चीज़ों को सोचते हुए बहुत छोटी सी चीज़ें हैं जिनको बोला जा रहा है, उनको माने और सरकार के साथ में, सब लोगों के साथ में चल के इस चीज़ को सफल बनाएं। धन्यवाद।
विशेष तौर पर सावधानियां बरतने की जरूरत है और जिस तरह से तमाम डॉक्टर्स जो IMA के तमाम एसोसिएशन के जो नए चुने हुए प्रतिनिधि हैं, उन्होंने साफ तौर पर बताया कि वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं। ऐसा नहीं है कि वैक्सीनेशन के बाद जो है कोरोना नहीं होता है, लेकिन इतना जरूर है जो लाइफ डेंजर है, यानी कि जो लाइफ खतरे में रहती है कोरोना के बाद, देखा जाता है कि अमूमन डेथ का रेशो बढ़ जाता है, कम से कम उसको तो कंट्रोल किया जा सकता है। इसलिए हमारी आप सभी से अपील कि जितने भी लोग इस वीडियो को देखें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा। Kamal Midha, Karnal breaking news, Karnal.
Karnal Breaking News, करनाल की हर बड़ी खबर, हरियाणा की हर बड़ी खबर आप तक सबसे पहले पहुंचाता है। कुछ लोगों के फोन आते हैं कि उनको हर खबर शो नहीं होती है, उसके लिए आज ही आप हमारा एक बार फेसबुक पेज खोलिए, Karnal Breaking News पर जाइए, आपको इस तरह से ऑप्शन नजर आएगा, यहां पर बेल आइकॉन होगा, सबसे पहले आपको उसको क्लिक करना है। फिर दोबारा से क्लिक कर कर ये तमाम ऑप्शंस खुलेंगे। सबसे ऊपर आएगा न्यूज फीड का ऑप्शन, उसको आपको क्लिक कर कर फेवरेट्स में जाना है। उसके बाद पोस्ट का ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक कर कर आपको हाईलाइट्स में जाना है। वीडियोस का ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक कर कर आपको ऑल नोटिफिकेशंस करना है और उसके बाद Live वीडियोस का ऑप्शन आएगा, उसको भी क्लिक कर कर ऑल नोटिफिकेशंस करना है, जिसके बाद करनाल व हरियाणा की हर बड़ी खबर आपके मोबाइल फोन तक सबसे पहले पहुंचेगी।